Hello students, iitbrain में आपका स्वागत। आज हम physics में IE Irodov के प्रॉब्लम 3.68 पर डिस्कस करेंगे। एक बार आप क्वेश्चन सुने। The electric force experienced by the charge reduced to unit area of an arbitrary conductor if the surface density of charge equals sigma is। यानी क्या है प्रॉब्लम, एक बार आप समझें। एक आर्बिट्रेरी शेप्ड कंडक्टर के सरफेस पे यूनिट एरिया का एक पीस कंसिडर करके हमें इस पीस पर फोर्स एक्सपीरियंस्ड को कैलकुलेट करना है। सो ध्यान दें, ये कंप्लीट कंडक्टर सिग्मा डेंसिटी के चार्ज से बना है और चूंकि ये कंप्लीट कंडक्टर सिमिलर चार्ज रखता है तो हम समझ सकते हैं कि किसी भी चार्ज रीजन पर रिमेनिंग चार्ज एक फोर्स डेवलप करेगा। सो वही फोर्स हमें कैलकुलेट करना है। सो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा एक बार समझें। हम ये जानते हैं कंडक्टर की प्रॉपर्टी से ये बात हमें मालूम है कि इस कंडक्टर के इनसाइड किसी पॉइंट पर Electric Field strength vector को जीरो वेक्टर होना चाहिए, जबकि इसके आउटर रीजन पर Electric Field strength vector को गॉस थ्योरम से कैलकुलेट किया जा सकता है। सो इस कंडक्टर के सरफेस में एक स्मॉल एरिया एलिमेंट कंसीडर करके अगर मैं उस स्मॉल एलिमेंट को कवर करते हुए एक सिलेंडर तैयार करूं तो कुछ इस तरह का सिलेंडर इस एलिमेंट्री पीस जिसका एरिया मैं dA consider कर रहा हूं के चारों तरफ क्रिएट होगा। और अब अगर मैं इस सिलेंडर में गॉस थ्योरम यूज करूं तो क्या आउटकम आएगा एक बार आप समझें। इस स्मॉल सिलेंडर में इनक्लोज्ड चार्ज के अमाउंट को लिखा जा सकता है सिग्मा इंटू dA। आप समझ सकते हैं कि इस प्लेट के एरिया को dA मानते हुए सिग्मा डेंसिटी होने के कारण इस पोर्शन में चार्ज सिग्मा dA होना चाहिए। और अब अगर मैं गॉस थ्योरम यूज करूं इस सिलेंडर में तो स्टेटमेंट बनेगा E vector dot area vector। इस आउटर रीजन पर बने एरिया वेक्टर और इस कंडक्टर के सरफेस पर जनरेट होने वाले Electric Field vector का डायरेक्शन सिमिलर होना चाहिए। यहां पर आप ध्यान रखें कि एरिया वेक्टर सरफेस के परपेंडिकुलर होता है और हम जानते हैं कि कंडक्टर के सरफेस पर बनने वाली Electric Field लाइंस भी सरफेस के परपेंडिकुलर होती हैं। सो इन दोनों वेक्टर्स को पैरेलल वेक्टर के रूप में कंसीडर किया जा सकता है। सो इन दोनों के पैरेलल वेक्टर होने के कारण इसे लिखा जा सकता है E magnitude area magnitude into cos 0 degree। मैं यहां पर डायरेक्ट डॉट प्रोडक्ट को ओपन कर दे रहा हूं।
ठीक इसी प्रकार इस इनसाइड एरिया के लिए Electric Field वेक्टर को E डॉट dA से दिया जा सकता है, लेकिन हम जानते हैं कि किसी कंडक्टर के इनसाइड रीजन पर Electric Field डेवलप नहीं होता है। सो इस रीजन के लिए मैं इस वैल्यू को जीरो लिख रहा हूं। रिमेनिंग कर्व्ड सरफेस रीजन पर Electric Field लाइन पास नहीं होगी। यहां पर स्टूडेंट ये माइंड मेकअप रखें कि ये एक स्मॉलेस्ट एरिया एलिमेंट कंसीडर किया गया है। कई बार स्टूडेंट इस एरिया वेक्टर को ज्यादा बड़ा एरिया वेक्टर कंसीडर करके कंफ्यूजन एक्सपीरियंस करता है। उसे ये लगता है कि इस सरफेस के परपेंडिकुलर बनाने के बाद भी कुछ लाइंस इन कर्व्ड बाउंड्रीज को क्रॉस करके बाहर निकलेंगी। लेकिन ध्यान दें, अगर आप ये बात एनालाइज करते हैं, माइंड मेकअप करते हैं कि डीए स्मॉल एरिया सेक्शन है, तो उस केस में आप सरफेस के इस पीस को एक डिस्क के रूप में एनालाइज कर पाएंगे। और अगर आप इसे एक डिस्क के रूप में एक्सपीरियंस करेंगे तो बनने वाली Electric Field लाइंस इस कर्व्ड सरफेस से इंटरेक्ट नहीं कर पाएंगी। सो इस कर्व्ड सरफेस के E डॉट ds को भी जीरो लिखा जा सकता है, यानी सभी सरफेसेस के लिए E डॉट dA को कुछ इस तरह से प्रेजेंट किया जाना चाहिए। और अब अगर मैं इसे गॉस थ्योरम के अकॉर्डिंगली इनक्लोज्ड चार्ज और एप्सिलॉन not के रेशियो से कंपेयर करूं तो यह बनेगा EDA cos 0 equal to sigma dA upon epsilon naught, और सॉल्व करने पर E का वैल्यू आ जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. यहां पर dA के टर्म को दोनों ओर कैंसिल कर दिया गया है और cos 0 को 1 अप्लाई कर दिया गया है। सो जो Electric Field इस आर्बिट्रेरी कंडक्टर के सरफेस के नियर बाय पॉइंट पर डेवलप होगा आउटर रीजन में, वो sigma upon epsilon naught magnitude का होना चाहिए। अब ध्यान दें, अगर मैं इसे वेक्टोरियली प्रेजेंट करूं तो मैं इसे sigma upon epsilon naught into outward direction में बनाए गए वेक्टर एन कैप के रूप में प्रेजेंट कर सकता हूं। सो कुछ इस तरह का Electric Field इस आर्बिट्रेरी सरफेस से आउटसाइड किसी पॉइंट पर डेवलप होगा। यह बात आप ध्यान रखें कि यह सिलेंडर स्मॉल साइज का बनाया गया है, तो सभी कैलकुलेशंस सरफेस के छोटे से एलिमेंट के लिए और सरफेस के बिल्कुल करीब किए जा रहे हैं। सभी कैलकुलेशन बिल्कुल नियर बाय पॉइंट्स पे किए जा रहे हैं। एक दूसरे पॉइंट पर आए कि अगर हम इस आर्बिट्रेरी कंडक्टर में चुने गए इस डीए एरिया के जस्ट इनसाइड किसी पॉइंट पर Electric Field की बात करें तो उस इनसाइड Electric Field को हम जानते हैं कंडक्टर की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंगली नल वेक्टर से प्रेजेंट किया जा सकता है। हम ये जानते हैं कंडक्टर्स की प्रॉपर्टी में हमने ये पढ़ा है कि किसी कंडक्टर के इनसाइड रीजन पर electric field strength vector zero होता है। सो Electric Field की वैल्यू को इनसाइड कंडक्टर नल वेक्टर लिखा जा सकता है और आउटसाइड रीजन में इस आर्बिट्रेरी पीस के नियर बाय पॉइंट इस आर्बिट्रेरी पीस के नियर बाय पॉइंट पर Electric Field vector को लिखा जा सकता है sigma upon epsilon naught into n cap. So अगर हम इस आउटसाइड और इनसाइड Electric Field को इस स्मॉल एरिया एलिमेंट और इस लार्ज रिमेनिंग आर्बिट्रेरी कंडक्टर के एरिया के द्वारा बनाए गए Electric Field के फॉर्म में लिखें तो क्या आउटकम लिखा जा सकता है? आप ध्यान से समझें। आउटसाइड जनरेट होने वाले Electric Field को अगर मैं इस बड़े आर्बिट्रेरी कंडक्टर के पार्ट और स्मॉल डीए के द्वारा बनने वाले Electric Field के टर्म्स में सेपरेट सेपरेट करके लिखूं तो ये क्या बनेगा देखें। अगर मैं इस लार्ज रीजन के द्वारा बनने वाले Electric Field को EL vector से प्रेजेंट करूं और इस स्मॉल डीए वेक्टर से बनने वाले Electric Field को ES vector से प्रेजेंट करूं तो EL vector और ES vector के सम को sigma upon epsilon naught into n cap के रूप में लिखा जा सकता है। यहां पर आप ध्यान दें, लार्ज रीजन से बनने वाले Electric Field vector का डायरेक्शन आउटवर्ड और स्मॉल सेक्शन की वजह से आउटर पॉइंट पर बनने वाले Electric Field का डायरेक्शन आउटवर्ड होना चाहिए, आप ये जानते हैं। अब ध्यान दें कि इस लार्ज रीजन के कारण या इस स्मॉल एलिमेंट के कारण, चाहे हम इस एलिमेंट के इनसाइड कंसीडर करें या आउटसाइड, आप समझ सकते हैं कि strength wise electric field similar होना चाहिए। यानी जितने मैग्नीट्यूड का Electric Field इस लार्ज रीजन ने इस पॉइंट पर डेवलप किया है आउटसाइड किसी पॉइंट पर, उतना ही स्ट्रेंथ का Electric Field ये लार्ज रीजन डेवलप करेगा इस पीस के इनसाइड किसी पॉइंट पर। सो मैग्नीट्यूड के अकॉर्डिंगली इस लार्ज रीजन के Electric Field को इनसाइड आउटसाइड सिमिलर माना जा सकता है। ठीक इसी प्रकार इस छोटे से एलिमेंट के कारण चाहे इनसाइड कैलकुलेट किया जाए या outside, electric field strength vector का मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए। सो ये बात यहां पर इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान से समझें कि इस लार्ज रीजन के द्वारा और इस स्मॉल पीस के द्वारा जब इनसाइड और आउटसाइड पॉइंट पर बनने वाले Electric Field strength vector का मैग्नीट्यूड सिमिलर है, तो फिर एक पॉइंट पर Electric Field इतना और एक पॉइंट पे जीरो मैग्नीट्यूड क्यों दे रहा है? तो ध्यान दें कि आउटसाइड पॉइंट पर लार्ज रीजन से बनने वाले Electric Field का डायरेक्शन आउटवर्ड है और स्मॉल पीस के कारण बनने वाले Electric Field का डायरेक्शन भी आउटवर्ड है। और यही वजह है कि दोनों Electric Field ऐड होकर के इस रिजल्ट को डेवलप कर रहे हैं, जबकि इनसाइड पॉइंट पर लार्ज पोर्शन के कारण बनने वाले Electric Field का डायरेक्शन तो आउटवर्ड है, लेकिन इस स्मॉल पीस के कारण बनने वाले Electric Field का डायरेक्शन इनवर्ड है। मैग्नीट्यूड तो उतना ही है जितना आउटवर्ड किसी पॉइंट पर है, लेकिन डायरेक्शन में इनसाइड पॉइंट पर बनने वाला Electric Field इस स्मॉल पीस के कारण अपोजिट डायरेक्शन में है। सो इस Electric Field को इस इनसाइड पॉइंट पर मैं माइनस ES vector से प्रेजेंट कर रहा हूं और इसी कारण से इसका आउटकम नल वेक्टर आ रहा है। आप ध्यान दें कि लार्ज पीस और स्मॉल पीस के कारण इनसाइड और आउटसाइड पॉइंट पर बनने वाले Electric Field के मैग्नीट्यूड में कोई चेंज नहीं आ रहा है, केवल डायरेक्शन के वेरिएशन से इस तरह की सिचुएशन डेवलप हो रही है। यहां पर हम क्लियर देख पा रहे हैं कि स्मॉल पीस इनसाइड और आउटसाइड पॉइंट में बनने वाले Electric Field की डायरेक्शन में डिफर कर रहा है। आउटसाइड रीजन पर Electric Field आउटवर्ड और इनसाइड रीजन पर Electric Field इनवर्ड बना रहा है। और यही वजह है कि हमने एक फॉर्मूले में इसे ES vector और एक में इसे माइनस ES vector लिखकर प्रेजेंट किया है। और अब अगर इन दोनों इक्वेशंस को मैं सॉल्व करूं तो इन्हें सॉल्व करने पर हम EL vector और ES vector को कैलकुलेट कर पाएंगे। एक बार इसे कंप्लीट करेंगे, ध्यान दें ये टर्म कैंसिल हो जाएगा ऐड करने पर और 2EL vector का वैल्यू आ जाएगा sigma upon epsilon naught into n cap, और 2 को डिनोमिनेटर में लेने के बाद यह मालूम चल जाएगा कि इस लार्ज पोर्शन ने, इस लार्ज रीजन ने इस पॉइंट पर कितना Electric Field डेवलप किया है। यह है EL vector equal to sigma upon 2 epsilon naught into n cap, यानी इतने स्ट्रेंथ का और इस डायरेक्शन में Electric Field लार्ज पीस इस आर्बिट्रेरी कंडक्टर का डेवलप करेगा। और अब अगर EL का वैल्यू अप्लाई किया जाए इस फॉर्मूला नंबर 2 में, तो हमें यह मालूम चल जाएगा कि ES vector का मैग्नीट्यूड भी EL vector के मैग्नीट्यूड के बराबर है और डायरेक्शन दोनों की एक जैसी है। सो ES vector को भी इतने ही मैग्नीट्यूड के वेक्टर के रूप में दिखाया जा सकता है। अब EL vector और ES vector को कैलकुलेट करने के बाद ध्यान दें, हमसे पूछा गया है कि इस स्मॉल एलिमेंट पर यह लार्ज एलिमेंट कितना फोर्स डेवलप कर रहा है। हमें यह कैलकुलेट करना है कि इसके यूनिट एरिया पर, इस आर्बिट्रेरी कंडक्टर के यूनिट एरिया पर रिमेनिंग एलिमेंट कितना फोर्स डेवलप कर रहा है। तो ध्यान दें कि इस बड़े लार्ज पीस के कारण इस रीजन पर बनने वाले Electric Field strength vector को हम कैलकुलेट कर चुके हैं। सो इस Electric Field strength vector को अगर इस स्मॉल एलिमेंट के चार्ज से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो हम फोर्स वेक्टर को कैलकुलेट कर पाएंगे। सो इस स्मॉल एलिमेंट के चार्ज को अब मैं EL vector से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, आप ध्यान से देखें। सो इस स्मॉल एलिमेंट पर फोर्स की वैल्यू कैलकुलेट होगी F vector equal to EL vector into amount of charge in this small piece, और ये चार्ज सिग्मा इंटू dA से दिया जा रहा है। आप देख सकते हैं EL vector का वैल्यू अप्लाई करने पर यह बनेगा sigma upon 2 epsilon naught n cap into sigma dA, और इसे सिंप्लीफाई करके लिखा जा सकता है F vector equal to sigma square upon 2 epsilon naught into dA n cap vector. So इस आर्बिट्रेरी कंडक्टर के यूनिट एरिया पर लगने वाले फोर्स को कैलकुलेट करने के लिए मैं इस dA का वैल्यू 1 अप्लाई करूंगा। सो इस dA का वैल्यू 1 अप्लाई करने पर जो फोर्स वेक्टर एक्सपीरियंस होगा यूनिट एरिया पर वो होना चाहिए sigma square upon 2 epsilon naught into n cap. So कुछ इस तरह से इस आर्बिट्रेरी कंडक्टर के एक यूनिट एरिया एलिमेंट पर फोर्स वेक्टर को कैलकुलेट किया जा सकता है। इसके मैग्नीट्यूड को आप sigma square upon 2 epsilon naught के रूप में देख पा रहे हैं। इस फोर्स के एक्सपीरियंस होने को आप समझ सकते हैं, चूंकि ये कंप्लीट कंडक्टर सिमिलर चार्जेस का बना हुआ है, सो ये सभी चार्ज एक दूसरे को रिपल कर रहे हैं और इस रिपल्सन से ही इस तरह का फोर्स हर एलिमेंट पर डेवलप हो रहा है। इस आर्बिट्रेरी कंडक्टर के किसी भी यूनिट एरिया एलिमेंट पर आप इतना फोर्स नॉर्मली आउटवर्ड डायरेक्शन में डेवलप होता हुआ कंसीडर कर सकते हैं। Thank you.